नमस्कार फैंट्स में नाम बबल और मा पेपर है करमी आपका स्वागत है आज जो देखने वाले हैं बोपना हो जाता है इनवार्मेंट का पार्ट नमबर 16 ठीक है तो इनवार्मेंट का जो पार्ट नमबर रहने वाला है बोपना हो जाएगा 16 इससे पहले के 15 पार्ट आपक हाकर.in पर जाना है बहां जाकर आप इंबोर्मेंट डेटन मिलेगा बहां जा के आप डेख सकते हो क्य बहां पार आपको प्लेलिस्ट मिल जाती है ठीक है तो हमारी一樣 साइट पे बी जाके आप इनको देख सकते हो ठीक है और जिसकी को PDF आनलोड करना है PDF नोट्स आनलोड करना है ठीक है तो भो भी कहां से टानलोड करेंगे हमारी साइट से डानलोड करेंगे www.hackardot in ck तो बहां जाके आपको सारे की सारे मिल जाते हैं इंप्रेंट पर आपको देखने को मिलने वाले हैं, तो हमने part 15 तक क्या देख लिया, हमने देख लिए unit number, जो unit number 3 थी, वो हमने कहां पर cover कर ली थी, part 15 तक cover कर ली थी, अब हम क्या वढ़ने वाले हैं, unit number 4 को पढ़ने वाले हैं, और हमारी last unit होने वाली है, तो बात करते हैं, unit number 4 की जिसमें कि क्या देखने को मिल सकता है जैसे मुक्य पर्यावड़िछ समस्याा की प्रदुस्र New संसादों का बच्चाप देखने को मिलेगा और रहाएं कि मिल जाते हैं तो unit number 4 में हम यह चीज़ देखने वाले हैं बढ़ते हैं वड़वड़ कोशनों की और फर्स्टे कोशन आपके सामने कुछ इस प्रकास से हो जाता है सबी लोग यहां पर आंसर देने की कोशस करेंगे बात करते हैं कि उशन नमबर बन की कि उशन नमर बन हमारा कह रहा है कौन सा एक बन बिनास का कारण नहीं है कि बन बिनास का कारण कौन सा नहीं है आपको बताना है पहला ब्यापारी किरसी और दोगी करण बानागनी बाड तो राइट आंसर में बताना है कौन सा होगा बन बि करते हैं बाड आएगी तो बन बिनास बिलकुल होगा और दोगी कर्ड क्योंकि आपको पता है जो बोर्ड वगरा होते हैं प्लाइबोर्ड किसके बना जाते हैं लकडी के ही तो बन बिनास यहां पर भी देखने को मिल जाता है बनागनी बन में लगने वाली आग कि क्या कहते ह बनागनी कहते हैं तो इसमें भी क्या होगा बनुका बिनास होगा मगर जो ब्यापारिक किर्सी है जैसे कि धान गियों हूँ है ना और मक्का वाजरा करना ये कैसी है इसमें बन बिनास देखने को नहीं मिलता है तो राइट आंसर अप्शन नमबर ए हो जाएगा नेक्स इतिक एक अगार पर कौन सी प्रजाती है यहां को बताना है काला पंडा या अपना काला हिरन बाग या फिर सफेद भालू तो राइट आंसर बताना है कौन सा हो जाएगा कौन सी एक पसू प्रजाती बिलुप्त प्राय इस्तिति में है तो फिर राइट आंसर होगा सफेद भालू, option number D बिल्कुल right answer, next बड़ते हैं यहां द्रकाय प्रदूसित पानी में होता है जो प्रदूसित पानी होता है उसमें क्या होता है अपवे होते हैं, गंदगी, प्रदूसर या फिर, जी बाडू तो यह repeat question है दूसित पानी में क्या होगा प्रदूसर होगा, क्या होगा प्रदूसर होगा, right answer होगा option number C next question की बात करते हैं द्रकाय एक मौन छेतर है एक मौन छेतर कौन सा है भैं आपको यहां पर बताना है तो बात करते हैं पहला अस्पताल, किलब printing press, यहाँ पर हो जाता है कार खाना, तो right answer हमारा क्या होगा, फड़ा बड़ा answer दीजिएगा यह को बात करते हैं कौन, एक मौन मौन मतलब क्या होता है, बिल्कुल मुबंद करते हैं न, आबाज नहीं आनी चाहिए है न, आबाज नहीं आनी चाहिए तो एक मौन चेतर कौन सा होगा, दोको कार खाने में बिल्कुल आबाज आएगी, यह तो खतम है printing press यह भी करेगी और club भी करेगा, मगर अस्पताल जो है, वो कैसा चेतर होता है एक मौन चेतर होता है तो right answer option number, एक ही ओर जाएँगे next बरते हैं next question दे रखा है, निम्रिकित में से कौन सी प्राकरतिक आपदा नहीं है, तो प्राकरतिक आपदा कौन सी नहीं है, वापको बताना है चक्रबाद, भूकंप, युद्ध सुनामी सुनामी प्राकरतिक आपदा है भूकंप भी प्राकरतिक आपदा है चक्र बात भी कैसी है प्राकरति का अबदा मगर युद्ध की बात करते हैं ये कैसी है कृत्रीम है क्योंकि इमानब के द्वारा किया जाता है आगे बढ़ते हैं हरित घर बनाया जाता है जो हरित घर होता है मैं किस से बनाया जाता है आपको बताना है अस्पताल का, लकडी का, मिट्टी का या फिर हो जाता है अपना सीसे का आ तो अपना कहां तक था भई यहां पर हो जाएगा अपना हरित घर बनाया जाता है बेरी बेरी इंपोर्टेंट क्योशनिया पर रहने वाला है जो को बात करते हैं इस बात का बिलकुल नहीं क्या लोहे का आप बनाओगे बिलकुल नहीं बनाओगे लकडी का ये भी नहीं और नहीं मिट्टी का जो हरित घर मतलब जिसमें उर्जा का आदान परदान होता रहे उसको क्या कहते हैं हरित घर कहते हैं तो यह किसका बनाया जाएगा, सीसे का बनाया जाएगा, राइट आंसर उपसे नमबर डी हो जाएगा, आगे बढ़ते हैं next question, यहाँ रखा है पानी के प्रिदूसर के लिए जिम्मेदार है, जो पानी में प्रिदूसर होता है, उसके लिए कौन जिम्मेदार है, तेल सोधन सलाएं, जो तेल सोधन सलाएं होती हैं वै, यह पिर कागज के कार खाने, चीनी मीलें, उप्युक्त सभी, तो आपको पता है, चीनी मीलों से क्या निकलता है, गंदा पानी, तेल सोधन कार खानें, उनसे भी निकलता है, और कागज के कार खानों से भी निकलता है, यहाँ पर तो राइट आंस होगा, उप्युक्त सभी रहने बाला है, आगे बढ़ते हैं, बिस्ब में, अमल बर्सा से सरब्दिक प्रभावित देश है, बेरी बेरी इंपोर्टेंट क्यूशन है, एक्जाम में आने की 95% यहाँ पर चांस हो जाते हैं, बात करते हैं, बिस्ब में, अमल बर्सा के सरब्दिक प्रभावित देश है, चीन, नार्वे, जापान, या फिर ब्राजील, तो राइट आन्सर अमारा क्या होगा, तो बात करते हैं, अमल बर्सा, जब कभी आपको बर्सा देखने को मिले, तो आप बाद देख लीजेगा, बासे बर्सा, और बासे ब्राजील, तो राइट आन्सर उप्शन नमबर हो जाएगा अपना, डी, नेक्स बढ़ते हैं, नेक्स एकुशन की बात करते हैं, निमिकेत में से कौन सा एक, भारत का सबसे बड़ा, घरेलू, बायू पिर्दूसक है, जो घरेलू बायू पिर्दूसक कौन सा है, और होना चाहिए सबसे बड़ा, पहला ओजोन, रेडॉन, carbon monoxide या फिर अपना हो जाता है formaldehyde तो right answer हमारा क्या रहने वाला है बात करते हैं भारत का सबसे बड़ा घरेलू बायू पूर दूसरा कौन सा है तो बैह हो जाता है carbon monoxide CO ये question बहुत बार repeat हो चुका है इसका 100% chance है कि आपके एक्जाम में देखने को मिलने वाला है आगे बढ़ते हैं next question यहां रखा है मिर्दा सनच्छण पिरकिरिया है जहां मिर्दा सनच्छण पिरकिरिया है जहां क्या देखने को मिलता है मिट्टी में उर्वक मिलते है मिट्टी को बायू प्रिभावित करते हैं मिट्टी को अपर्दन से बचाते हैं मिट्टी का अपर्दन होता है तो मिर्दा सनच्छड पिरकिरिया है जहां क्या होता है आपको बताना है तो आपको पता है मिर्दा सनच्छड की जा रही है मतलब भी खट्टिक की जा रही है तो क्या होगा मिट्टी को अपर्दन से बचाना होगा तो right answer होगा option number C next बढ़ते हैं ध्वहनी प्रदूसर मुख्य रूप से प्रिभावित करता है जो ध्वहनी प्रदूसर है मानसिक आसमानाताएं देखने को मिलती हैं तो right answer option number A हो जाएगा इसमें neurons बगरा काम नहीं करते हैं आगे बढ़ते हैं जैविक खेती संबंदित है जो जैविक खेती है किस से संबंदित है उर्ब्रकों के परियोग से कीट नासी के परियोग से खर्पत बार नासी के परियोग से कामने परदार्थों के परियोग से तो right answer क्या होगा जैविक खेती संबंदित है तो आपको पता है जो सड़े गले परदार्थ होते है उनसे क्या बनाई जाती है जैविक खाद और जैविक खेती में उनी का परियोग होता है तो कहरा है जैविक खेती के संबंदित है तो यह हो जाती है कार्बन पतार्थों के परियोग से राइट आंसर हो जाएगा option number D next बढ़ते है next question की बात करते है प्रतिव्यक्ति green house gas का उतसर्जन बिस्प में सबसे अधिक होता है कहरा है प्रतिव्यक्ति green house gas जो प्रतिव्यक्ति green house gas है उतसर्जन बिस्प में सबसे अधिक होता है कहां होता है अमेरिका में, औरस्टेलिया में, चीन में या फिर जापान में तो राइट आंसर हमारा क्या होगा ये question repeated हो चुका है तो प्रति विक्ति ग्रीन हाउस गैस का उसर्जन विस्प में सबसेद एक होता है अमेरिका में राइट आंसर हो जाएगा option number A आगे बढ़ते हैं next question की और next question की बात करते हैं बैस्बिक ताप के प्रभाव से होता है जो बैस्बिक ताप होता है उसके प्रभाव से क्या होता है ताप कर्मे बिद्धी मौसम और जलवायों में परिवर्तन कम अन उत्पादन या फिर ये सभी तो right answer मारा क्या होगा बैस्बिक ताप के प्रभाव से देखने को क्या मिलता है बैट-ाप करम में विद्देतू होनी वाली है ठीक है? बैट-ाप के प्रभाव यहां पर देखने को मिल रहा है और मौसम और जल्वाइयों प्रवर्तन होगा बिल्कुल होगा क्योंकि ताप मान क्या होगी ठंडे से गरम होगा तो मौसम और जलवायो परिवर्थन देखने को बिल्कुल मिलने वाले हैं कम अनुत्पादन होगा ये वी बाद बिल्कुल सही है तो राइट आंसर उदाएगा उप्शन नमबर D आगे बढ़ते हैं ग्रीन हाउस प्रभाब द्वारा उत्पन समस्याएं हैं जो ग्रीन हाउस प्रभाब होता है इफेक्ट पढ़ते हैं उसके द्वारा उत्पन समस्याएं क्या होती हैं आपको बताना है जलवायो में परिवर्थन समुद्र के जल इस तर में ब्रदी या फिर उर्जा के इस तोत में कमी या फिर ये सभी तो राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है आपको पता है जब ग्रीन हाउस प्रभाब कह सकते हैं इस द्वारा उत्पन समस्याएं क्या होंगी ये हमारा छोब मंडल है ये एक परत है ठीक है छोब मंडल वाली इसमें क्या होता है ग्रीन हाउस पर आप देखने को मिलता है मतलब ताप मान जो होता है वो क्यों होता है कुछ गैसों के इसमें एकत्र होने के कारण होता है और इनी के कारण क्या होता है यहां करता आप बढ़ता है तो यहाँ पर रखा है जलवाई परिवर्तन होगा बिल्कुल सही क्योंकि गैसे उची नीची होगी कम जादा होगी तब ही तो Green House पे एफेक्ट देखने को मिलेगा बिल्कुल तो जलवाई परिवर्तन हो जाएगा और समुद्र के इस्तर समुद्र का जल इस्तर होगा उसमें ब्रद्धी होगी बिल्कुल होने वाली है उर्जा के इस्तोत में कमी होगी बिल्कुल हो जाएगी जब इसका अतापमान कम होगा तो उर्जा का इस्तोत क्या होगा नीचे गिर जाएगा तो यहाँ पर जो या फिर बर्सा, तो जीवासमी उर्जा होती है, कह सकते हैं, जीवासम जो है, पेट्रोल, पेटरिक गैस ठीक है, डिजल वगरा इसका दर हम प्रियोग करते हैं, तो क्या बढ़ता है क्या सहरी कराबरता है? बिल्कुल नहीं स्वास्त परेवर बढ़ता है बिलकुल नहीं क्या बढ़ता है भई अमलिय बरसा होती है तो right answer option number हो जाएगा अपना C next question tsunami है सुनामी कौन है आपको बताना है एक समुद्री धारा एक बरकार की हवा एक बिनासकारी समुद्री लहर या फिर एक बरसा चक्रबाद तो यहाँ पर right answer क्या होगा सुनामी है सुनामी क्या है आपको बताना है यह हो जाती है एक बिनासकारी समुद्री लहर right answer option number हो जाएगा अपना C next question की बात करते हैं चिपको आंदुलन किस बरस में हुआ था very very important है परियावर समद्र से सम्द्रित क्योंकि environment की आपका यहाँ पर question पर आने वाला है तो environment में यह question आपको 99% question की आने चांस यहाँ पर होजाते हैं बात करते हैं चिपको आंदुलन किस बरस में हुआ था तो चिपको आंदोल किस समंदित है ये बनों के सन्दचर समंदित हो जाता है बचाओ समंदित हो जाता है तो चिपको आंदोल किस बर्स में शुरू हुआ था पहला देखा है 1982, 1982, 1992, 1975 तो राइट आंसर मारा क्या होगा तो चिपको आंदोलन किस बर्स सुरू हुआ था तो यह सुरू हुआ था 1922 में बेरी वेरी इंपोर्टेंट क्यूशन है और बन बचा उसका एक प्रकार सिनारा हो जाता है बनों को बचाने के लिए चिपको अंदोलन चलाए गया था आगे बढ़ते हैं दिरका है सेतु समुद्रम कैनाल परियोजना प्रारं क्या होगा सेतु समुद्रम कैनाल को जो राम ने तियार किती उसे ही क्या कहते हैं इसकर योजना का परामि क्यों किया गया था आपको पता है राम ने क्या किया था पश्चिम और पूरवी हाटिकी दूरी को कम करने के लिए किया था तो राइट आंसर उदाय का option number D आगे बढ़ते हैं next question यहाँ देखाए गरीवी एक गरीवी का प्रमुकारण है जो गरीवी है उसका प्रमुकारण क्या है प्राकृत्त संसादनों की कमी प्रदूसर जनसंक्या बिसपोर्ट या पिर काला धन तो गरीवी का जो मुख्यकारण है बह क्या है तो बह हो जाता है जनसंक्या बिसपोर्ट सबसे अच्छा कारण आगे बढ़ते हैं निमिकत नदियों में से नियूंतम प्रदूसित नदी है very important question तो ठीक है right answer option number D रहने वाला है आगे बढ़ते हैं यहां रखा है global warming के लिए कौन अधिक उत्तरदाई है जो global warming होती है उसके लिए कौन अधिक उत्तरदाई है आपको बताना है sulfur dioxide, nitride, cfc इन में से कोई नहीं तो right answer हमारा क्या होगा global warming के लिए कौन अधिक उत्तरदाई है तो बहव हो जाता है cfc, chlorofloro, carbon, right answer हो जाएगा option number अपना c आगे बढ़ते हैं सुनामी बिनास 2004 का कारण था जो सुनामी आई थी 2004 में उसके बिनास का कारण क्या था बाड, जौला मुखी विस्पूट, भूतापन या फिर भूकम्प तो right answer हमारा क्या होगा जो सुनामी 2004 में जाए थी उसका कारण हो जाता है अपना भूकम्प, right answer हो जाएगा option number D, next बढ़ते हैं जल संकट का प्रमुक कारण है, जो जल संकट है उसका प्रमुक कारण क्या है या आपको बताना है, तापमान में ब्रद्धी, अतिदेख दोहन, नगरिये करण, या फिर अपना हो जात कब देखने को मिलेगा, जब आप अतिदेख दोहन कर चुके होगे, तो right answer का option number B, आगे बढ़ते हैं, अतिदेख दोहन किसे कहते हैं, जिस प्रकार से हम जमीन से पानी को बहुत ही ज़्यादा मातरा में निकाल रहे हैं, है ना, तो उस प्रकार से जल संकट का मुक कारण क् तो चोटे नलकूप होते हैं, तो वेल जब चलाई आती हैं, तो चोटे नलकूप पानी देना क्या कर देते हैं, बंद कर देते हैं, ठीके, इसी प्रकार से दोहन देखने को मिल रहा है, को ज़्यादी होती जा रही है, ठीके, इसलिए जल संकट का पुक कारण क्या हो जाता है अत्रिक दोहन हो जाता है आगे बढ़ते हैं यहां देखा है मोबाइल फोन के सीमित उपयोग की सलहा दी जाती है मोबाइल फोन की सीमित उपयोग मतलब जितना उपयोग है उतना ही करो इसकी सलहा क्यों दी इसका काल क्या है ये आपको यहां पर बताना है द्वाणी प्रदूसर रेडियो तरंग उत्सरजन या फिर बायू प्रदूसर इन में से कोई नहीं, राइट आंसर अमारा क्या होगा, बात करते हैं, मुबाइल फोन के सीमित उपियोक की सला दी जाती है, इसका काल होता है, र बाड़ के बाड़ से बचाओ, बांदर्माड, दुग दूत्पादन या फिर मतस्य उत्पादन, तो जो ऑपरेशन फर्ड है, ये बैरी बैरी इंपोर्टेंट क्योशन है, ये आप से पूचेगा, ऑपरेशन फर्ड कब चलाया गया था, तो इसको आपको कहां देना है आंसर कमेंट बॉक्स में लिखना है, ये क्योशन 100% आने की संबावना है, कि ऑपरेशन फर्ड कब चलाया गया था, और किससे संबंदित हो जाता है, तो ऑपरेशन फर्ड संबंदित किससे है, ये हो जाता है बाड़ से बचाओ के लिए, और ये कब चलाया गया था, ये आपको होगा जो गिर राश्य उदाना है बह हो जाएगा अपने गुझरात में तो राइट आंसर हो जाएगा option number B आगे बढ़ते हैं अधिक्तम साथ चर्ता पृतिसत मिलता है जो अधिक्तम साथ चर्ता पृतिसत है बह कहां मिलता है आपको बताना है हरियाना में केरल में तमिलनाडू में करनाटक में तो जो अत्यदिक साचरता प्रती सत होता है आपको देखने को मिलता है कहां पर केरल में वही बात करें कम कहां मिलता है तो कम मिलता है अपने बिहार में ठीक है दोनों को याद करना है आगे बढ़ते हैं सन्यचण के लिए नया उपागम है चेत्र या फिर राश्चे उधान सनच्छित बन राइट आंसर बताना है कौन सा अपना हो जाएगा तो सनच्छड के लिए नया उपागम कौन सा हो जाता है जो नया उपागम हो जाएगा वह हो जाएगा जैब मेंडल स्वाचित चेत्र राइट आंसर दो जाएगा उप्शन नमबर अपना हो जाएगा B आगे बरते हैं next question next question दे रखा है भारत में बांधनिमार की सबसे बड़ी समस्या है नदियों की कम संख्या नदियों में जलहींता बाढ़ नियंत्रड या पिर पुनरवास तो भारत में बांद्रमार की सबसे बड़ी समस्या क्या है कि नदियों में पानी क्या है कम है तो नदियों में जल हींता देखने को मिल जाती है आगे बढ़ते हैं बहरापन उत्पन होता है धनी प्रिदूसर से जल प्रिदूसर से बायू प्रिदूसर से मिर्दा प्रदूसर से तो तो बहरापन होता है बहुत्पन किसे होता है द्वानी प्रदूसर से होता है आगे बढ़ते हैं next question यहाँ देखा है neurotic mental disorder उत्पन होता है किसे होता है द्वानी प्रदूसर से gel प्रदूसर से मिर्दा प्रदूसर से बायू प्रदूसर से राइट अंसर मारा क्या रहने वाला है तो नियूरोटिक मेटल डिसाउडर उत्पन्ड होता है जो नियूरोंस होते हैं तंत्रिका तंत्रिकी नियूरोंस होते हैं बहे कारी करना कब मंद कर देते हैं जब प्रेशर बहुत ही जादा पड़ता है मतलब द किसका प्रडाम होता है सडकों का निर्माड मिर्दा अपर्दन बन बिनास या बन अपर्दन सोरी अनवरत बर्सा राइट आंसर बताना है कौन सा हो जाएगा अनवरत मतलब बे मौसम बर्सा मतलब बे शमय बर्सा सोरी बे समय की बर्सा तो ब्रहत इस तरिये भुष कलन किसका प्रेडाम होता है ये आपको यहाँ पर बताना है तो ये होता है अनवरत बर्सा का या फिर बहुत ज़्यादा बर्सा होती है या बे मौसम बर्सा होती है तो राइट आंसर हो जाएका ओप्शन नमबर डी अपना नेक्स कुशन की बात करते हैं नेक्स कुशन को देखेगा गैस इस्ताजी में गैस इस्ताजी से सम्बंदित भारतिय सहर का नाम है जो गैस इस्ताजी हुई थी उससे सम्बंदित भारतिय सहर का नाम कौन सा है इंदोर बोपाल उजयन ग्वालियर राइट आंसर हमारा क्या हो होगा तो आपको पता है गैस त्राजदी के संबंद कौन सा सहर हो जाता है बै हो जाता है मंद्द प्रदेश का भोपाल कहां का MP का भोपाल और यहां पर जो गैस लिज हुई थी ठीक है लीक इस वो कैंसी हुई थी ती नहां रthought आप्के लिए यह क्योशन बनेगा आपके एक्ज्ठाम में मिथाइल एसोससाइणाइड क्या हो गई थी यहां पर लीक हो और यहां पर क्योशन बन सकता है कौन सी सन में हुई थी तो ये भी आपको याद एकना है 1984 याद कैसे करेंगे छोरा सी मतलब छोरा क्या बोलना है बही सी की अवाज आ रही है कौन सुनना है बही छोरे से बही छोरा सी की अवाज आ रही है सी मतलब गैस की लिकिस की अबाद इस परकार से 1984 आगे बढ़ते हैं तेरे काई सर्वदिक तापमान कब अंकित किया जाता है जो सर्वदिक तापमान है कब अंकित किया जाता है प्राता ग्यारा बजे दोपहर बारा बजे अप रहा दो बजे अप रहा चार बजे राइट आं को लिए चाब 12 बजे होता है 2 बजे होता है बिलकुल नहीं सबसे जात आप मंदु देखने को मिलता है ये अप रहा मतलब पैर के बाग के समय की बात हो रही अप रहा कितने बजे 4 बजे देखने को मिल जाता है तो right answer का option number D आगे बढ़ते हैं next question प्राणी उद्धान सनचड का प्रिकार है जो प्राणी उद्धान होता है उसका सनचड मतलब बचाव का जो होता है प्रिकार कैसा होता है स्वेस्थाने मूलिस्थाने परिस्थाने प्राकर्तिक प्राणी उद्धान प्राकर्तिक तो है नहीं और नहीं उनके मूलिस्थान है, नहीं उसके मूलिस्थान है, क्या परिस्थान है या पर स्वेस्थान है, तो right answer हो जाएगा अपना स्वेस्थान है, क्योंकि मूलिस्थान किसे कहते हैं, मूलिस्थान उसे कहते हैं, जहां पर प्राड़ी पैदा हुआ और बहीं पर रह रहा है, तो वो ओजोन 6 है ये कार्ड है किसका ग्लोबल वार्मिंग का या फिर हो जाता है एल नीनो का तोचा कैंसर का बनू में आग का तो ओजोन 6 कार्ड किसका होता है बैं होता है ग्लोबल वार्मिंग का राइट आंसर दो हो जाएगा ऑप्शन नंबर हो जाएगा अपना ए बेरी बेरी यहां देक़ है दौनी खतरनाक होती है दौनी खतरनाक होती है 50 decibel से उपर 80 decibel से उपर 100 decibel से उपर 200 decibel से उपर अगर यहां option की बात करते हैं तो यहां पर जो right answer रेने वाला है वो जाएगा 500 decibel से उपर की ठीक है? आगे बढ़ते हैं यहां दे रिखा है जल में क्लोरीन का उपियोग होता है जो जल है उसमें क्लोरीन का उपियोग होता है यहां को बताना है किसके लिए सैंथेटिक डिटरजेंट के रूप में डाइट के रूप में हानी कारक सूचम जन्तू बढ़ाने में या पर हानी कारक सूचम जन्तू मार परने के लिए right answer दाए का option number D next question की बात करते हैं मिर्दा अपर्दन रोका जा सकता है मिर्दा अपर जंदो होता है उसे रोका जा सकता है किसके दोरा अपर्दन मतलब क्या होता है अपर्दन जो मिट्टी उपर की होती है वे किसी बाई को दोरा नदियों को दोरा बहा कर एक जगे से दूसरी जगे ले जाना क्या कहलाता है मिर्दा अपर्दन कहलाता है तो मिर्दा अपर्दन रोका जा सकता है अती चरवाही से बन बिनास से बन लगाने से बन अस्पति हट आएंगे तो अपर्दन और होगा बन लगाने से बन बिनास से तो मिर्दा अपर्दन रोका जा सकता है किसे बन लगाने से राइट अंसर दो जाएगा option number C हो जाएगा next बते हैं भारत में जनसंक्या बद्दी का मुखेकारण है जो भारत है उसमें जनसंक्या बद्दी का के कार होता है बहपना हो जाता है कौन असिच्छा क्योंकि भारत में असिच्छा है इसलिए जनसंक्या बद्दी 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 जा रही है आगे बहते हैं बनों के बिनास के दुस्परिडाम हैं जो बनों के बिनास हैं उनके दुस्परिडाम क्या-क्या देखने को मिल सकते हैं बायू प्रदूसर ब्रदी बन जीवन का हरास मरस्तली करड या यह सभी तो बिलकुल बनों के बिनास के दुश्परडाम क्या होगे बायू प्रदूसर में ब्रदी होगी बन जीवन का हरास हो जाएगा मरस्तली करड देखने को मिलेंगे तो राइट आंसर क्या होगा option number D हो जाएगा ये सभी देखने को यहाँ पर मिलने वाले हैं आगे बढ़ते हैं radio धर्मिता का SI मात्रक है जो radio धर्मिता है उसका SI मात्रक क्या होता है QE, RAD या फिर BACURAL या RAM right answer हमारा क्या होगा जो radio धर्मिता है उसका SI मात्रक क्या होता है QE होता है right answer option number A हो जाएगा नेक्स बढ़ते हैं ozone 6 के लिए उत्रदाई gas है जो ozone 6 होती है उसके लिए उत्रदाई gas कौन सी है global warming के लिए उत्रदाई gas कौन सी है यह हमने देखा था पहला देखा है H2S sulfur dioxide नहीं H2SO sun sulfuric होगा सी अब आगी बात करते है यह देखा है CFC chlorofluorocarbon NS3 ammonia O2 oxygen ozone 6 के लिए उत्रदाई gas कौन सी है तो बैह हो जाती है chlorofluorocarbon right answer हो दाएगा option number अपना B जो कि आपके रेप्री ड्रागा आदी बगरा से निकलती रहती है आगे बढ़ते है मरस्तली कड़ परिकिरिया का परिडाम है जो मरस्तली कड़ परिकिरिया होती है उसका परिडाम क्या है उत्पादक्ता में हिरास उत्पादक्ता में बद्धी उत्पादक्त में संतुलंता या फिर अनूनि उकिएगा अच्छा यहाँ पर अनियमित होगा ठीक है यहाँ पर अनियमित उत्पादक्ता राइट आंसर बताना है क्या हो जाएगा मरुस्तली कडप्रिक्रिया का परिडाम है अगर मरुस्तली कडप्रिक्रिया हो जाती है तो बहाँ पर क्या देखने को मिलेगा उत्पादक्ता में कमी देखने को मिलेगी हिरास देखने को मिलने बाला है आगे बढ़ते हैं नेक्स कुशन सुन्दरबन टाइगर नेसल पार्क इस्तित है जो सुन्दरबन टाइगर नेसल पार्क है वो कहां इस्तित है यह आपको बताना है पश्चे मंगाल में, गुजरात में, लखीमपुर कीरी में, या फिर नाकपुर में, तो आपको पता है, सुन्दरबन कहां पर इस्तित है, तो सुन्दरबन पाए जाते हैं, वो आपको पता है, सुन्दरबन, जो सुन्दरबन है, वो कहां पर है, यह पश्चे मंगाल में है, अर वही पर सुंदर बन टाइगर नेसल पार्क भी इस्थित है और सुंदर बन में क्या पाए जाते हैं? मैंन गरोब बन पाए जाते हैं तो राइट आंसरो दो जाएगा Option नमबर ए हो जाएगा सुंदर बन टाइगर नेसल बार कहा गर स्थित है? पश्चिम मंगाल में इस्तित है आगे बढ़ते हैं निम्निकित में से कौन सा उकरड़ गैसिय उत्सरजन की रोगथाम में उप्योग होता है यह बेरी इंपूर्टेंट कुशन है बैं आपको यहाँ पर कुछ रखा है तो पहला दिरिक रखा है अपना इस्क्रेवर फैबरिक फिल्टर या फिर सेपरेटर अब सोसक राइट आंसर क्या होगा तो गैसों के उत्सरजिंग की रोगताम के लिए उपियोग की जाते हैं बैं होता है फैबरिक फिल्टर यह बहुत ही इंपोटेंट है राइट आंसर उप्शन नमबार भी हो जाएगा नेक्स कुशन की बात करते हैं नियंत्र टिपिंग द्यान दखना नियंत्र नियंत्र करना टिपिंग माने डिबबा ठीक है बॉक्स तो नियंत्र टिपिंग या फिर लैंड फिल्ट है आपको बताना है है क्या यह ठीक है तो पहला दिरक्त है बेर्थब अब्रतों को छोटे छेत्र में एकत्थित करने की पिरक्रिया या फिर भूमी को भरना या हो जाता है बेर्थब अब्रद्धि या बसमी करण तो right answer हमारा क्या होगा नियंतित मतलब इखटा करना tipping मतलब डिब्बे में तो बही हो जाता है कि ब्यत्पदार्तों को छोटे चेतरे में इकतित करने की पिरकिरिया हो जाती है right answer option number A हो जाएगा आपको नियंतित tipping भी दे सकता है या आपको सिर्फ land fill भी दे सकता है इसलिए आप ये तो यादी कर जाएंगा आपको बता ही दिया बस land fill आपको याद करना है कि land fill को क्या कहा जाता है ब्यत्पदार्तों के छोटे चेतर में इकतित करने की पिरकिरिया को कहा जाता है land fill आगे बरते हैं next question और यह हमारा last question है ने वाला इस वीडियो का तो रहका है green house प्रभाब की खोज की थी green house प्रभाब की खोज किसने की थी ये आपको बताना है पहला तो रहका है जोसेफ इस्टिवन जोसेफ फुरियर अलवाट आइंस्टीन अरगोबिन खुराना तो right answer हमारा क्या होगा green house प्रभाब की खोज की थी किसने जोसेफ फुरियर ने तो right answer हो जाएगा option number B very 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 important question हमारा हो जाता है तो यहाँ पर हमारे 50 question हो जाते है complete unit number 4 के इससे तीन से दो से तीन वीडियो ही और बनेंगी उसके बाद आपका involvement जो हो जाएगा वो खतम हो जाएगा अगर वीडियो अच्छे लगी हो तो like से सस्काब दवा कर ठोकना है सभी के लिए ओपेंट बैल आइकन को प्रेश करना ना भूलेगा क्योंकि notification आपके घर पहुंचे ठीक है आपके घर तभी पहुंचेगा जब आप बैल आइकन प्रेश कर दोगे तो पेंट लाइक करना शेर करना चैनल को सस्क्राइब प्रेश कर देना बैल आइकन को प्रेश कर देना तो पेंट जैहन जै भारत